प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आप सभी के लिए एक ख़ास बात जो कि हमारे फेमिनिन एंड मैस्कुलिन दोनों के ऊपर लागू होती है। साथ में यहाँ पे हमारे कुछ स्टार सीड भी हैं, उनके ऊपर भी ये एनर्जी लागू होगी। तो साथ में मैं ये कहने वाली हूँ कि जैसे आपने थंबनेल पढ़ा होगा कि ये सेवन डेज़ आपके लिए बहुत ही ख़ास रहने वाले हैं। ये सेवन डेज़ ख़ास क्यों रहेंगे? क्योंकि ये सेवन डेज़ आपके पूरे लाइफ को चेंज करने में आपकी हेल्प करेंगे। ये सात दिनों में आपकी डीप क्लींजिंग होने वाली है, यानी कि आपके शरीर में या आपके माइंड में या आपकी सोल में जो भी ब्लॉकेजेस हैं वो अपने लेवल पे, अपनी रफ्तार से, अपने अपने मतलब साइड से सारी एनर्जी हील होने वाली है। यहाँ पे आपकी फुल बॉडी क्लींजिंग हो रही है। जिस जिसको भी बॉडी से रिलेटेड पेन था, दर्द था, कुछ भी इशू था आपको बॉडी से लेके, तो वो आपका अब इन सात दिनों में हील हो जाएगा। माइंड लेवल पे अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे थे, बहुत ज़्यादा स्टक फील कर रहे थे, या फिर आप मायूस या उदास या फिर पर्जिंग वाली एनर्जी से गुजर रहे थे, वो भी आपके अब बिल्कुल शांत हो जाएंगे। वो थॉट्स बिल्कुल पॉजिटिविटी की तरफ काम करेंगे। अब कोई भी थॉट आपको नेगेटिविटी में नहीं लेके जाएगा। यानी कि जैसे पहले आपके साथ में कोई भी एक थॉट आया और आप उसको लेकर के ओवर थिंकिंग किए जा रहे थे और उसको लेकर के ही आप डाउन पोजीशन पे चले गए थे, तो अब ये सब आपके साथ नहीं होगा, बल्कि अब आपकी पूरी एनर्जी एकदम से क्लीन होकर के एक नेक्स्ट शिफ्टिंग की तरफ आगे बढ़ेगी। यानी कि ये जो टाइम आपको सात दिन का मिला है, ये एक इस तरह से मिला है कि आपके जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका रिलीज़ होना बहुत ज़रूरी है। आपने हर संभव प्रयास किया लेकिन नहीं हो पा रहा था। अब ये सारी चीज़ें अपने लेवल पे खुद से, डिवाइन की तरफ से या डिवाइन की मदद से ये एनर्जी आपकी पूरी तरीके से आपको क्लींजिंग की तरफ या हीलिंग की तरफ लेके जाएगी। जैसे कि मैं पिछले वीडियोज़ में बता चुकी हूँ कि फेमिनिन एनर्जी हमारी बहुत ज़्यादा एक्टिवेट है और बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी की तरफ चल रही है। तो जैसे ही हमारी फेमिनिन एनर्जी अपने हायर सेल्फ के साथ कनेक्टेड होने पे आ गई है, वैसे वैसे ही हमारे मैस्कुलिन भी अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्टेड होना शुरू हो चुके हैं। इन दोनों के इस कॉम्बिनेशन से, यानी कि आपके इस एनर्जी के कॉम्बिनेशन की वजह से यहाँ पे एक बड़ी एनर्जी जो जनरेट हो रही है, जो कि मैं पहले भी डिस्कस की हूँ वननेस की एनर्जी को। तो ये वननेस की एनर्जी आपके लिए यहाँ पर रीयूनियन को क्रिएट करेगी एंड साथ में आपके लिए जीवन के कुछ ऐसे तत्वों को या कुछ ऐसे पहलुओं को सामने लेके आएगी जिन पे आपका नज़र जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ ऐसे हिस्से हैं आपके जीवन के जिनको आपने छुआ ही नहीं है। आपकी कुछ इनर ऐसी एनर्जी, ऐसी पावर है जो अनछुई है अभी, जो आपने अभी तक उसको देखा ही नहीं है। तो अब आप अपने अंदर के उस एनर्जी से, उस रूप से जुड़ेंगे जिस रूप को अभी तक आपने नहीं जाना। तो अब आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो हैं अपने लेवल पे घटित होने वाली चीज़ों को आप समझेंगे, देखेंगे और इसी के साथ में आप आगे बढ़ेंगे। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हमारी जो ये जो जर्नी है एक नए आयाम की तरफ चल रही है, एक नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ चल रही है, जिसमें बहुत सारे चीज़ें जो हैं कंफर्म कर पाना अभी के लिए मुश्किल है। क्योंकि जैसे जैसे हम अपने अगर माइंड लेवल पे भी सोचें तो जितनी हम सोच रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा ये एनर्जी अपना वर्क कर रही है, उससे कहीं ज़्यादा आगे की तरफ आगे बढ़ रही है। तो यानी कि अब आपके ये जो सेवन डेज़ निकलेंगे, इन सेवन डेज़ के बाद आपके जीवन में एक नए पहलू की, एक नए डायमेंशन की शुरुआत होगी और वो डायमेंशन होगा नेक्स्ट लेवल का हायर डायमेंशन, जिसमें जाते ही सोल अपने अपने अस्तित्व में आ जाएंगी, अपने अपने स्वरूप में आ जाएंगे और जिसके वजह से यहाँ की पूरी ट्विन फ्लेम्स एनर्जी की चेंजिंग होना शुरू हो जाएगी। यानी कि अब तक जो भी सोल अभी तक यहाँ पे आ, सिर्फ अपने आप में ही अ, अटकी हुई थी या या फिर सिर्फ डाउट वाली एनर्जी में थी, वो सभी भी उनको कुछ इस तरह से एनर्जी एकदम से शिफ्ट होगी कि वो सारी चीज़ों को छोड़ते हुए वो आगे बढ़ेंगी एंड अपने आप अपने आप के साथ में जुड़ेंगी और अपने साथ जुड़ते हुए आगे के नए चेतना के साथ काम करना शुरू करेंगी। तो यानी कि पूरी तरीके से ये एनर्जी आपके लिए बहुत बदलाव लेके आई है। ये सात दिन आपके लिए बहुत ख़ास रहेंगे। इन सात दिनों में आपके बहुत सारी चीज़ें जो हैं सरफेस लेवल पे भी आ सकती हैं, जैसे कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप छोड़ नहीं रहे थे तो उसकी वजह से आपके जीवन में कुछ प्रॉब्लम्स होंगी क्योंकि आप नहीं छोड़ रहे थे, जिस इसके लिए ये चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी था। तो जैसे ही ये सरफेस लेवल पे एनर्जी आएंगी, वो चीज़ें आपसे डिटैच होंगी और जब ये चीज़ें डिटैच हो रही हैं या कोई पर्सन डिटैच हो रहा है या कोई कुछ भी एक्स वाई जेड आपके जीवन में जो सरफेस लेवल पे लेके आया है उस चीज़ को, तो उस लेकर उस चीज़ को लेकर के वरी नहीं करना है, टेंशन नहीं करना है, क्योंकि वो जैसे ही आपके जीवन से रिलीज़ होगा एक नया एक नया शिफ्ट, एक नई एनर्जी से आप कनेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि वो होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको छोड़ना अभी के लिए बहुत ज़रूरी बन जाता है। तो जैसे ही आप इस एनर्जी से अपने आप को मूव ऑन करेंगे या आगे की तरफ बढ़ेंगे, वैसे ही आपके सारे चीज़ों के रास्ते खुलते हुए नज़र आएंगे। और साथ में मैं बात करूं आपके पर्सनल चेतना, यानी कि आपकी चेतना में क्या बदलाव आएगा, तो चेतना में यहाँ आपके ना एक ठहराव देखेंगे और आप बिल्कुल साइलेंस जोन को फील करना शुरू कर देंगे। साइलेंट के साथ साथ आप बहुत सारी एनर्जीज़ के साथ कनेक्टेड होना शुरू हो जाएंगे। भले ही अभी आपको समझ में नहीं आ रहा हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपके डीप सबकॉन्शियस माइंड में कुछ चीज़ें ऐसी कनेक्टेड हो रही हैं जिनको भले ही अभी आप डिकोड नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन उनकी प्रेजेंस को, उनकी वाइब्रेशन को आप बहुत लेवल पे, बहुत हाई लेवल पे फील कर पा रहे हैं। तो जैसे भी ये एनर्जी आपके साथ हो रही है तो इसको आपको सिर्फ एक्सेप्ट करना है। अगर एक चीज़ यहाँ पे जो मैं कह सकती हूँ कि लगने वाली है वो है एक्सेप्टेंस। तो जितना आप एक्सेप्ट करेंगे हर चीज़ों को, उतनी आपके लिए रास्ते ओपन होना शुरू हो जाएंगे। आप अगर हड़बड़ाहट में चीज़ों को लेंगे या टेंशन में लेंगे तो वो चीज़ें आपको क्लियर नहीं होंगी, एक धुंधली धुंधली सी चीज़ें आपके सामने रहेंगी, यानी कि अनक्लियर रहेंगी, अनफेयर रहेंगी, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा स्टक फील कर सकते हैं। तो आपको स्टकनेस वाली एनर्जी में तो जाना ही नहीं है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपके लिए ही हो रही हैं। तो आपको क्या करना है ना कि आपको अपने लेवल पे इन चीज़ों को हील करना है। तो जैसे जैसे आप इन सबको हील करेंगे आपकी डायमेंशनल एनर्जी चेंज हो जाएगी, और जैसे ही आपकी डायमेंशनल एनर्जी चेंज होगी आप नए नए अवतार के लिए कह सकते हैं या फिर नए अस्तित्व के लिए आप रेडी हो जाएंगे, जो कि अभी आपके लिए बेहद ख़ास है। क्योंकि जैसे ही आप अपने स्वरूप के तरफ आगे बढ़ना शुरू करेंगे, जैसे फेमिनिन एनर्जी है तो अपने, मैंने बताया ही है कि फेमिनिन अपने अस्तित्व में आ रही है, तो वैसे ही हमारे मैस्कुलिन अपने अस्तित्व में आ रहे हैं। तो जैसे जैसे आप अपने हायर सेल्फ के साथ कनेक्टेड होना शुरू होंगे तो सबसे नंबर वन पे जो चीज़ घटेगा वो होगा आपका रीयूनियन। और रीयूनियन जैसे ही आपकी लाइफ में घटना शुरू होगा, वैसे ही वैसे आपके सोल पर्पस एंड आपकी सोल को लेकर के जो आपकी यहाँ पे वर्क है वो सारी चीज़ आपकी क्लियर होना शुरू हो जाएंगी एंड आप अपने पर्पस से जुड़ना शुरू हो जाएंगे। तो कुछ इस तरह से ये सात दिन आपके रहेंगे। हालांकि ये सात दिन थोड़े से आपको अप्स एंड डाउन फील करा सकते हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है, क्योंकि ये आपकी क्लींजिंग हो रही है, तो जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है, बहुत ज़्यादा आपको आलस फील हो सकता है, या फिर आपको कुछ ऐसा भी फील हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा काम करें या फिर बहुत ज़्यादा काम से साइड हट के आप बिल्कुल रिलैक्स करें। तो ये दोनों चीज़ आपके साथ हो सकती हैं, तो इन दोनों चीज़ों में आपको घबराना नहीं है। ये सात दिन आपके लिए आपकी पूरी चेतना को बदलने के लिए हैं, तो रेडी रहिए अपनी चेतना के साथ बदलने को इस, इस बदलाव के लिए, क्योंकि ये जैसे ही बदलाव आपके जीवन से घटेगा, नई एनर्जीज़ का जो पोर्टल आपके लिए खुलेगा वो कुछ बेहद ख़ास होगा, जिसकी वजह से आपकी पूरी जीवन की एनर्जी चेंज हो जाएगी एंड पूरी एनर्जी शिफ्ट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे पूरी एनर्जी शिफ्टिंग मोड पे चल रही है। तो शिफ्टिंग मोड होने से पहले आपको कुछ चीज़ों को जैसे छोड़ना है, लेट गो करना है, तो वो आप नहीं कर पा रहे थे अपने लेवल पे, तो वो डिवाइन की तरफ से अब आपकी लाइफ में घटित होगा। तो या गाइस, ये है कुछ हल्की फुल्की गाइडेंस आपके लिए। आई होप आपको समझ में आई हो और आपके साथ रेजोनेट हुई है। हुई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। साथ में मेरी एक फरवरी से और पंद्रह फरवरी तक D M and D F healing plus reunion के मेडिटेशन है। तो ये मैं uh, फिर वापस से ये एक्चुअली मैं स्टूडेंट्स के ऊपर लेके आई हूँ, क्योंकि जब मैंने पिछली बार ये कराया था तो बहुत लोगों का हुआ था, और जब मैंने उनका रिव्यू मतलब व्हाट्सअप पे डाला, स्टेटस पे डाला एंड यूट्यूब में भी डाला, तो सबने पूछा था कि ये सब कब कराया मैम, हम नहीं कर पाए। तो कुछ ऐसे ही स्टूडेंट्स की वजह से मैं इस क्लास को फिर से ओपन कर रही हूँ। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं, फिर से चाहते हैं कि आपके डी एम एंड डी मतलब आप दोनों के बीच में जो जो भी चीज़ें ख़राब चल रही हैं वो हील हों और एक नए लेवल पे शुरू हो, तो आप इस क्लासेस से जुड़ सकते हैं। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। और साथ में कल मेरी एंजल क्लासेस भी हीलिंग यानी कि वर्कशॉप हीलिंग शुरू हो रही है, अगर आप उसमें भी जुड़ना चाहते हैं तो वो भी आप मेरे से जुड़ सकते हैं। तो इसी के साथ बाय बाय।